हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं REC लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 115.75 इसकी करंट प्राइस चल रही है। टेक्निकल चार्ट पे भी एनालिसिस करने वाले हैं, तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिए। 2019 से 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड हमारे सामने शो कर रहा है। अगर हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ में तो आप देख सकते हो रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों में हमें काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग दिखाई दे रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री का प्लान करें, एक बार जरूर नो रेड फ्लैग चेक कर कर ही उसमें एंट्री का प्लान बनाएं। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। फोर एनालिस्ट हमें यहाँ पे 100% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफी अच्छी सलाह हम इसको कंसीडर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 110 से लेके 114 का हमने एक जोन ड्रॉ किया है, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, क्योंकि इसी लेवल पे आने के बाद में मल्टीपल टाइम जो है सपोर्ट लेके हमें यहीं से ऊपर की ओर जो है बाउंस देखने को मिल रहा है। देखिए यहाँ पे अगर हम देखेंगे अगेन यहाँ पे हमें बुलिश इंगल्फिंग पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि कैंडलस्टिक्स पैटर्न्स में बुलिश पैटर्न होता है। यहाँ से इसके चलते फर्दर हमें स्टॉक में फिर से तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना ही चाहते हैं तो यहाँ पे 110 के नीचे का स्टॉप लॉस रख के ही इसमें एंट्री का प्लान करें। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 124 से लेके 126 का रहेगा। अगर इसको भी ऊपर की ओर ब्रेकआउट कर देता है, 126 के ऊपर वन डे टाइम फ्रेम की कैंडल क्लोजिंग दे देती है, तो यहाँ से मैं फर्दर और भी अच्छी खासी तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो टोटल हमने बहुत सारे पॉइंट्स पर डिस्कशन किया, तो इन सारे पॉइंट्स को मद्देनजर रखते हुए और खुद के एनालिसिस करके आप इसमें एंट्री का प्लान बनाए। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों आ चुके हैं ऐप में। ऐप में आने के बाद वॉच लिस्ट में आके सर्च बॉक्स में स्टॉक का नाम सर्च करके ऐड कर लेना है। हमने पहले से ही REC limited को ऐड करके रख लिया है, उस पर हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हो तो आप डिलीवरी में करेंगे, same day by same day sell करना चाहते हो तो आप इंट्रा डे में करेंगे। यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें यहाँ पे इसकी 250 क्वांटिटी चाहिए तो यहाँ पे हम एंटर करेंगे 250। नीचे में लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो। जैसे कि स्टॉक की प्राइस चल रही है 115.75। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं 114 पे तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस यहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। दोस्तों ये जो वीडियो बनाएंगे सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।